नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh। आज राज्यसभा में राज्यसभा के सभापति और देश के उपराष्ट्रपति jagdeepdhankhar ने supreme court को बड़ा कड़ा संदेश दिया है और उन्होंने जो बातें कही हैं उसकी निश्चित रूप से supreme court में प्रतिक्रिया होगी। खासतौर से कोलिजियम के सदस्यों में, जिसमें सीजेआई भी शामिल है, उनमें ज़रूर इसका रिएक्शन होगा और आने वाले दिनों में उसका जवाब सुनने को मिल सकता है। उन्होंने जो आरोप लगाया वो वो बड़ा अभूतपूर्व है। उन्होंने कहा कि जनतंत्र के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि संसद जो सार्वभौम है, संसद से सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास हो और supreme court उसको अमान्य कर दे। उन्होंने कहा ये संसद की सार्वभौमिकता की अवहेलना है, यानी संसद की जो, जो पार्लियामेंट की जो सोवरेंटी है उसको अंडरमाइन करने की कोशिश की है supreme court ने। उन्होंने याद दिलाया कि तभी तक व्यवस्था सही चलती है जब संविधान के तीनों अंग यानी ज्यूडिशरी, न्यायपालिका, उसके अलावा विधायिका, लेजिस्लेचर और कार्यपालिका, एग्जीक्यूटिव, तीनों अपनी अपनी सीमाओं में रहकर सामंजस्य के साथ काम करें। उन्होंने कहा कि किसी को अपनी लक्ष्मण रेखा नहीं लांघनी चाहिए। जिक्र जाहिर है कि उसका संदर्भ जो इन सब बातों का था वो NJAC, national judicial appointments commission, उसको 2014 में 13 अगस्त 2014 को लोकसभा ने सर्वसम्मति से पास किया। सिर्फ एक सदस्य अनुपस्थित था। राज्यसभा में एक भी सदस्य अनुपस्थित नहीं था और सर्वसम्मति से पास हुआ। ऐसे लेजिस्लेशन को उन्होंने कहा कि इस ऐसे लेजिस्लेशन को supreme court ने नकार दिया जिसका उसको कोई अधिकार नहीं था। उन्होंने अधिकार शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उनका इशारा ये था कि supreme court ने अपनी जो लक्ष्मण रेखा है उसको लांघा है। supreme court ने ऐसा करके एक तरह से देश के जनादेश को अमान्य किया है, क्योंकि पार्लियामेंट, संसद जो है उसका गठन होता है, लोकसभा की बात कर रहा हूँ और दोनों सदनों की, वो जनता के जनादेश से होती है। लोकसभा का चुनाव सीधा होता है, राज्यसभा का चुनाव जो है राज्यों के की विधानसभाओं के जरिए होता है, तो हाउस ऑफ स्टेट्स कहलाता है इसीलिए राज्यसभा, और हाउस ऑफ पीपुल्स कहलाती है इसीलिए लोकसभा। तो राज्यसभा में सभापति jagdeepdhankhar का आज पहला दिन था, संसद के शीतकालीन सत्र का भी पहला दिन था।
और उन्होंने जो बात इस मौके का अपनी पहली स्पीच में इस्तेमाल किया, इस मौके का supreme court को कड़ा संदेश देने के लिए कि सब अपनी सीमा में रहें। संसद की जो गरिमा है, संसद के जो अधिकार हैं, जो उसे संविधान से मिला है, उसकी अवहेलना नहीं होनी चाहिए। ये संदेश है उपराष्ट्रपति का देश के supreme court को, ख़ासतौर से कोलिजियम को। और आपको याद होगा कि इस मुद्दे पर पहले कानून मंत्री kirenrijiju कई बार बोल चुके हैं और उपराष्ट्रपति jagdeepdhankhad भी अभी शुक्रवार को ही एक कार्यक्रम में उन्होंने चीफ जस्टिस की मौजूदगी में इस मुद्दा उठाया था। तो एनजेएसी का मुद्दा जो है बड़ा गंभीर होता जा रहा है। उन्होंने कहा कि उनको उनको बड़ा आश्चर्य है कि supreme court से इस कानून को रद्द किए हुए सात साल हो गए और संसद में इस पर कोई बहस नहीं हुई। उन्होंने कहा संसद की सार्वभौमिकता से समझौता कैसे किया जा सकता है और संसद को इस पर विचार करना चाहिए और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले दिनों में इस पर विचार होगा। तो ये एक संकेत है सरकार की ओर से कि एनजेएसी जैसा दूसरा कोई विधेयक लाया जा सकता है, कानून बनाया जा सकता है। क्या सरकार supreme court से कन्फ्रंटेशन के लिए खुले में आ गई है? मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था कि संघर्ष की ओर बढ़ रहे हैं, खुले संघर्ष की ओर बढ़ रहे हैं। आज ये अभी तक जो निजी टिप्पणियां कहा जा सकता था, जिनको संज्ञा दी जा सकती थी शायद, हालांकि कानून मंत्री देश का बोले, देश का उपराष्ट्रपति बोले, कहीं भी किसी फोरम पर बोले तो उसको निजी टिप्पणी नहीं माना जा सकता। लेकिन पार्लियामेंट के फ्लोर से जब यही बात कही जाए तब समझना चाहिए कि मामला गंभीर हो गया और केंद्र सरकार इस मामले को गंभीरता से ही लेना चाहती है। जिस तरह से जज जजों की नियुक्ति कर रहे हैं, जिस तरह से मनमाने तरीके से कानून की परिभाषा की जा रही है, जिस तरह से जुडिशियल ओवररीच हो रहा है, लगातार एग्जीक्यूटिव के डोमेन में हस्तक्षेप करने की supreme court की कोशिश हो रही है, आर्थिक मुद्दे, आर्थिक नीतियां जो सरकार का एग्जीक्यूटिव का डो, डोमेन है, उस पर भी supreme court सुनवाई कर रहा है, फैसले दे रहा है, टिप्पणियां कर रहा है। ये सब मिलाकर जो है, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट मेरी नज़र में बात कही जो उपराष्ट्रपति ने कहा कि judicially evolve doctrine of basic structure, इसका निर्माण किया है supreme court ने। यानी जो संविधान के की मूल भावना है, जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, उसकी बजाय supreme court ने बेसिक स्ट्रक्चर की अपनी एक परिभाषा तय कर ली और उसके अनुसार ये, उन्होंने कॉलेजियम का नाम नहीं लिया, उसके अनुसार ये कॉलेजियम बना है और उसी के आधार पर एनजेएसी का फैसला आया है।
और उन्होंने कई इस बात को दो तीन बार इस पर जोर दिया कि इस पर संसद मौन क्यों रही, संसद इस पर बोली क्यों नहीं, आखिर क्या वजह है कि संसद ने अपने अपने इस अवमूल्यन पर चुप रहना पसंद किया। और सवाल तो एक तरह से सरकार पर भी उठता है कि सरकार क्यों चुप रही। अब सरकार क्यों चुप रही ये सवाल तो निश्चित रूप से उठता है, तो एक सवाल और उठता है कि सरकार अभी ऐसा क्यों कर रही, सात साल पहले उसने ऐसी कोशिश क्यों नहीं की, इसका विरोध क्यों नहीं किया संसद में, संसद से बाहर। सात साल पहले और आज की परिस्थितियों में बहुत बड़ा अंतर आ चुका है। और एक सवाल मेरे मन में उठता है, आपके मन में भी उठता होगा कि बार बार कोलिजियम सिस्टम पर सवाल उठाकर, एनजेएसी का मुद्दा उठाकर और इतनी आक्रामकता के साथ उठाकर सरकार क्या संदेश देना चाहती है? क्या सरकार ये कहना चाहती है या बताना चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति में उसका अधिकार होना चाहिए? केवल अगर पूरी तरह से अधिकार ना हो जो 1993 से पहले था, तो कम से कम जो उसने ए, ए, एक कानून बनाया एनजेएसी का, जिसमें सरकार का भी प्रतिनिधि जो कानून मंत्री हो है वो हो, ऐसी व्यवस्था चाहती है सरकार। यानी सरकार को एतराज़ है कोलिजियम जिन नामों की सिफारिश कर रहा है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए। क्या ये है मामला? अगर इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे हम इस पूरे विवाद को लेकर, तो फिर हम गलत निष्कर्ष पर पहुंचेंगे, गलत दिशा में चले जाएंगे। सरकार के लिए ये बात बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है निश्चित रूप से, उसका नुकसान भी हो रहा है, इसके बावजूद इसीलिए सरकार सात साल चुप रही। क्यों? क्योंकि न्यायपालिका की साख बनी रहे, न्यायपालिका और, और विधायिका और कार्यपालिका में टकराव दिखाई न दे, इसके कारण। लेकिन अब पानी सर से ऊपर जा रहा है, जजों की नियुक्ति में नहीं। जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स अलग-अलग राज्यों में फैसले दे रहे हैं आतंकवाद के मामले में, भ्रष्टाचार के मामले में, सरकार को लग रहा है कि उसका जो एजेंडा है, राष्ट्र निर्माण का जो एजेंडा है, उसमें जो सबसे बड़े बाधक दो तत्व हैं, आतंकवाद और भ्रष्टाचार, उसके खिलाफ उसके अभियान को सबसे बड़ा धक्का लग रहा है देश के सर्वोच्च न्यायालय से। क्योंकि जिस तरह केवल फैसले नहीं हो रहे, कानून से बाहर जाकर जिस तरह के फैसले हो रहे हैं, कानून को अलग रखकर जिस तरह के फैसले हो रहे हैं, अर्बन नक्सल को हाउस अरेस्ट की सुविधा दी जाती है कि वो घर में रह सकते हैं और किस घर में रहेंगे ये वो तय करेंगे। ये सिक्योरिटी एजेंसीज को तय करने का अधिकार नहीं है कि वो किस तरह के घर में रहेंगे। वहाँ सीसीटीवी कैमरा नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि उनकी निजता का उल्लंघन होगा, उनकी निजता का जो अधिकार है उसका अतिक्रमण होगा। इसके अलावा जिस तरह से भ्रष्टाचार के मामलों में सुप्रीम कोर्ट लगातार कई मामलों में छूट दे रहा है, चाहे ज़मानत की बात हो चाहे दूसरे मामले हों, उसको लेकर और उसके साथ-साथ इससे भी ज़्यादा इन मामलों पर जिस तरह की टिप्पणियां की जा रही हैं, चाहे वो जांच एजेंसियों के खिलाफ हो चाहे सरकार के खिलाफ हो, उससे सरकार ज़्यादा परेशान है, उससे सरकार को ज़्यादा एतराज़ है कि अगर ये सिलसिला इसी तरह से चलता रहा तो आतंकवाद और भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान जो है बीच में छूट जाएगा, उस, उसकी, उसकी जो, जो डोर है वो ढीली पड़ जाएगी और सरकार ये किसी भी हालत में नहीं चाहती। इसके लिए अब वो न्यायपालिका से दो-दो हाथ करने को तैयार है। ये मेरे शब्द हैं, सरकार के या किसी नेता के या किसी सांसद विधायक के शब्द नहीं हैं। ये, ये इस, ये नज़र आ रहा है कि सरकार आतंकवाद और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई में किसी तरह की बाधा, किसी तरह का अवरोध नहीं चाहती। उसके लिए वो न्यायपालिका से भी दो-दो हाथ करने को तैयार है। और वो क्यों कर रही है और इस समय क्यों? न्यायपालिका को लेकर आम जनमानस के मन में एक अजीब तरह की निराशा की भावना है, एक अजीब तरह का अविश्वास का वातावरण है। न्यायपालिका में जो भ्रष्टाचार है उससे सभी अवगत हैं, किसी को बताने की सरकार को या किसी एजेंसी को उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोई हाथ नहीं लगा सकता। अदालतों के पास अदालत की अवमानना का जो हथियार है उससे वो सबको चुप करा देते हैं। आप उनकी आलोचना नहीं कर सकते, आप उनके खिलाफ अगर बोलेंगे तो जेल जाने के लिए तैयार रहिए। ये, ये जो अधिकार है इसको छोड़ने को supreme court तैयार नहीं है, जजों के नियुक्ति में पारदर्शिता लाने को तैयार नहीं है। और टिप्पणियां जो करते हैं, खासतौर से आपको याद होगा नुपुर शर्मा के मामले में जो टिप्पणी की थी, पूरे देश में माहौल बिगाड़ने वाली टिप्पणी थी वो। देश में जो सांप्रदायिक सौहार्द है उसको बिगाड़ने वाली वो टिप्पणी थी। और इस तरह की टिप्पणियां हाई कोर्ट और supreme court से अक्सर सुनने को मिलती हैं। तो बाकी मामलों में मिलती हैं वो अलग चीज़ है। वो कहते हैं कि जज को अपने फैसले के माध्यम से बोलना चाहिए, लेकिन आजकल ये हो रहा है, बहुत से ऐसे मामले हो रहे हैं कि जज फैसले से इतर माध्यमों से बोल रहे हैं। वो बातें जो वो टिप्पणी के रूप में करते हैं वो उनके फैसले में नहीं आती है, तो फिर वो टिप्पणी करते क्यों हैं? उस तरह की टिप्पणियों का उद्देश्य क्या होता है, उसका मकसद क्या होता है, उससे किसका हित सध रहा है? क्या उससे न्याय व्यवस्था मजबूत हो रही है? क्या उससे न्यायपालिका की साख बढ़ रही है? क्या उससे न्यायिक क्षरण रुक रहा है? क्या उससे ये जो तीनों अंग हैं उनके जो पावर्स का सेपरेशन है वो मजबूत हो रहा है? ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन आतंकवाद और भ्रष्टाचार ये दो मुद्दे हैं जिन पर सरकार कोई समझौता नहीं करना चाहती। वो ये नहीं कहती कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट उसका साथ दे, लेकिन कम से कम उसमें बाधा न बने, रोड़े न अटकाएं, कम से कम जो आरोपी हैं उनके पक्ष में झुकता हुआ न दिखे। है कि नहीं ये तो बात की बात है, लेकिन एक परसेप्शन भी होता है। तो पब्लिक की नज़र में, आम लोगों की नज़र में सरकार का अभियान इन दोनों मुद्दों पर जो है उसकी विश्वसनीयता अदालतों की विश्वसनीयता से ज़्यादा हो गई है, न्यायपालिका की विश्वसनीयता से ज़्यादा हो गई है। सरकार को इस बात का एहसास है, इसीलिए लोकसभा चुनाव से 14-15 महीने पहले सरकार ने ये मोर्चा खोलने का फैसला किया है कि अगर इस अभी नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि हर दिन जो है वो देर हो रही है। एक बार इन दोनों मुद्दों पर सरकार का जो अभियान है उसमें शिथिलता अगर आ गई और वो अदालतों की के फैसलों या टिप्पणियों की वजह से आ गई, तो फिर उस अभियान को आगे बढ़ाना, चलाना और उसकी अंतिम परिणति तक पहुंचाना बड़ा कठिन हो जाएगा। इसलिए आप मानकर चलिए कि आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट ने अगर अपना रवैया न बदला, अगर लक्ष्मण रेखा का पालन न किया, अगर जो सेपरेशन ऑफ पावर है उसका सम्मान न किया, संसद की सार्वभौमिकता का सम्मान न किया, तो कन्फ्रंटेशन होना तय है। उसकी आधारभूमि तैयार हो गई है। आज उपराष्ट्रपति ने राज्यसभा में जो कुछ कहा और इस बात का जो संकेत दिया कि आने वाले समय में, आने वाले समय में मतलब इस सेशन में भी हो सकता है, अगले सेशन में भी हो सकता है, इस मुद्दे पर चर्चा होगी संसद में, उससे अंदाज़ा लगेगा कि सारे राजनीतिक दल कहाँ खड़े हैं, क्या वो इन मुद्दों के साथ हैं या इनके विरोध में। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।